सभी को नमस्कार। आज से मैं Geography Optional सब्जेक्ट की शुरुआत कर रहा हूँ। एक तरह से आज पहला क्लास मान सकते हैं। बैच में प्रवेश प्रारंभ है। आपका एडमिशन लेना न लेना आप पर निर्भर करता है, लेकिन आज की क्लास पहले दिन की क्लास है, कल दूसरे दिन की होगी, इसके बाद तीसरे दिन की क्लास होगी। मैं क्लासेस को आज ही से निरंतर कर रहा हूँ। मेरी क्लासेस अगले तीन से चार दिनों के लिए सबके लिए खुली रहेंगी। कुछ बातें दो मिनट रुक कर मेरी सुन लीजिए। आज अगले तीन चार दिनों तक मेरी क्लासेस चार से पाँच दिनों तक सबके लिए खुली रहेंगी। आप इन क्लासेस को इत्मीनान से देखिए, धैर्यपूर्वक देखिए और निर्णय लीजिए कि क्या वैकल्पिक विषय के चुनाव के रूप में भूगोल विषय उपयुक्त है। अगर आपको लगे कि आप भूगोल विषय के साथ तैयारी कर सकते हैं, इसे अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट बना सकते हैं, तो निश्चित रूप से आप निर्णय लीजिए। मैं इस बैच को शीघ्र समाप्त करने का प्रयास करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि मैं प्रत्येक दिन डेढ़ से दो घंटे पढ़ाई करवाऊं और ऑनलाइन डेढ़ से दो घंटे बहुत ज़्यादा होते हैं। ऑफलाइन में पाँच घंटा, ऑनलाइन का डेढ़ से दो घंटा बराबर होता है, क्योंकि ऑफलाइन में क्या है, हमें बात करना होता है, बोलना होता है। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको लगातार समझाऊंगा और आप डेढ़ से दो घंटे अगर मुझसे डेली जुड़े रहेंगे तो मुझे उम्मीद है कि छः से सात महीनों में बहुत ही अच्छे से समझकर आप भूगोल को तैयार कर लेंगे और निश्चित रूप से सिविल सेवा की तैयारी में आपके लिए ये रीढ़ साबित होगा, सबसे मजबूत आधार प्रदान करेगा। कोई भी वैकल्पिक विषय जो आप चुन लेते हैं और उसे अच्छे से समझ लेते हैं, उसके साथ मेहनत कर लेते हैं, तो आपका वैकल्पिक विषय ही आपकी सफलता में सबसे बड़ा मददगार साबित होता है। तो आने वाले दिनों में आप मेरे वीडियोस को देखिए, समझने का प्रयास करिए कि क्या इसे आप वैकल्पिक विषय के रूप में चुन सकते हैं। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं अपने कुछ प्रोग्राम के बारे में। प्रोग्राम का भाग क्या है? मैं डेली डेढ़ से दो घंटे क्लास लूँगा, सप्ताह में पाँच दिन या छः दिन पढ़ाऊँगा, कम से कम पाँच दिन पढ़ाऊँगा। अगर रिलैक्स रहा तो सप्ताह में छः दिन आपको मैं पढ़ाऊँगा। इसके अलावा प्रत्येक चैप्टर जो मैं पढ़ाऊँगा उसका प्रिंटेड नोट्स आपको ज़रूर मिलेगा। प्रिंटेड नोट्स पढ़ाने के बाद में ही मिलेगा। बहुत से लोग इस बात की मांग करते हैं कि नोट्स पहले दे दीजिए। ये न तो आपके लिए उपयुक्त होता है, क्योंकि बहुत से लोग जो नोट्स पा जाते हैं फिर वो वीडियो नहीं देखेंगे। तो मेरा मानना है कि आप मेरे लेक्चर को पहले देखेंगे, उसके बाद फिर आप मेरे नोट्स से पढ़कर समझ सकते हैं या खुद का नोट्स बना सकते हैं। नोट्स से नोट्स आपको यथासंभव भेजने का प्रयास किया जाएगा। कोई भी एक सेक्शन जैसे ही ख़त्म होगा आपको नोट्स भेज दिया जाएगा। नोट्स पीडीएफ के रूप में भेजे जाएंगे, चाहे मेरा वीडियो लेक्चर हो या पीडीएफ नोट्स हो, ये दोनों वेबसाइट पर संपन्न किया जाएगा। अगर आप प्रवेश लेते हैं तो आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा, जिसके माध्यम से आप हमारे इस Geography Optional प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं।
एडमिशन लेने के बाद आपको लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड दिया जाता है। इसके अलावा प्रत्येक चैप्टर जब ख़त्म होगा, नोट्स के अलावा प्रत्येक चैप्टर ख़त्म होने पर मैं उस अध्याय से पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का उत्तर खाका बनाऊंगा कि किस तरह से उत्तर लिखते हैं, क्योंकि जब हम पढ़ाई करते हैं तो किसी टॉपिक को बहुत विस्तार से पढ़ते हैं कि पता नहीं क्वेश्चन किस तरह पूछ दिया जाए। हम किसी टॉपिक, बहुत से टॉपिक ऐसे होते हैं कि उन्हें काफ़ी विस्तार से पढ़ना पड़ता है क्योंकि उत्तर प्रश्न पता नहीं किस भाग से पूछ दिया जाए। लेकिन जब आपको मैं कोई एक प्रश्न पकड़कर उत्तर खाका बताऊंगा तो बताऊंगा कि इसे 250 शब्दों में कम समय में कैसे लिखने का प्रयास करें, क्या तरीका हो। तो प्रत्येक चैप्टर के अंत में मैं आपको ये बात समझाऊंगा और ये बात प्रत्येक चैप्टर के अंत में रहेगी, प्रत्येक चैप्टर के अंत में। भूगोल का महत्व जीएस में भी है, क्योंकि जीएस का जो प्रथम प्रश्न पत्र है, लिखित परीक्षा जीएस का जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसमें भूगोल अच्छी खासी भूमिका में है। वैकल्पिक विषय अगर तैयार कर लेंगे तो भूगोल से, पर्यावरण से, आपदा से पूछे जाने वाले सवाल आपसे गलत नहीं होंगे। तो आप तीन चार दिन खुलकर मेरे वीडियोस देखिए इत्मीनान से, और लगे कि एडमिशन लेना है तो आप इस नंबर पर हमें Whatsapp कर दीजिएगा। Whatsapp नंबर है nine zero zero five eight one five eight four nine. इस नंबर पर आप लिखकर भेज देंगे Geography Optional, geography OPT optional लिखकर भेजिएगा। इससे समझ में आ जाएगा कि आप किस कोर्स के लिए हमसे संपर्क कर रहे हैं। जब आप ये लिखकर हमें Whatsapp करेंगे तो आपको पूरा एडमिशन का प्रोसेस बताया जाएगा। फीस की जहां तक बात है, मिनिमम रखा गया है। बहुत से लोगों को वो भी ज़्यादा लगता है, लेकिन ऑफलाइन की तुलना में फीस बहुत कम रखी गई है। और Geography Optional अगर आप ज्वाइन करने का निर्णय ले रहे हैं तो विश्वास दिलाता हूँ इसमें कक्षाएं ब्रेक नहीं होंगी। मैं अगर सप्ताह में पाँच दिन कह दिया हूँ तो सप्ताह में पाँच दिन मैं क्लासेस लूँगा। अगर नहीं पढ़ाऊँगा तो आकर खड़ा हो जाऊँगा, किसी दिन बातचीत कर लूँगा आपसे, लेकिन मैं आपसे जुड़ा रहूँगा। और यकीन मानिए मैं आपके साथ मेहनत करूँगा, स्वयं भी परिश्रम करूँगा। जितना ज्ञान अर्जित किया है Geography Optional के बारे में उसे आपको देने का प्रयास करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि कठिन शब्दों से बचते हुए आसान शब्दों में भूगोल आपको समझा दूं। भूगोल में बहुत से कठिन शब्दावलियां होती हैं जिससे लोग बचते हैं, कठिन कठिन वाक्य होते हैं। मैं प्रयास करूंगा कि उस चीज़ को आसान भाषा में लिखने की तरीके को आपको बता दूं या आप आसान भाषा में उसे समझ सकें। मैं प्रयास करूंगा कि जो किताबी भाषा होती है कई अध्यायों में, वो किताबी भाषा भूगोल को बहुत बोझिल बना देती है, विशेषकर जब हम ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में पढ़ते हैं। मैं उस बोझिलता से भी आपको बचाने का प्रयास करूंगा कि इसे सरल शब्दों में, सरल बात, बात सरल होनी चाहिए। बात सरल होगी तो कुछ भी बोझिल नहीं लगता है। मैं बात को सरल बनाने का प्रयास करूंगा।
तो आइए स्टार्ट करते हैं। आप इस नंबर पर लिखकर जैसे ही भेजेंगे, आपसे लेकर अगले तीन से चार दिनों तक आप तुरंत भी भेज सकते हैं, आपको एडमिशन प्रोसेस बता दिया जाएगा। अगले तीन चार दिनों में भी आप, सॉरी, अगले तीन चार दिनों में भी आप भेज सकते हैं एडमिशन प्रक्रिया जानने के लिए। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा syllabus पर देख लें। हाँ, नीचे डिस्क्रिप्शन है, नीचे डिस्क्रिप्शन में Geography Optional का पूरा syllabus डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, है ना, वहाँ से आप syllabus को डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। वैसे अगर आप इस सब्जेक्ट को Optional सब्जेक्ट बनाने का डिसीजन लेंगे तो नो डाउट आप बाजार से भी syllabus खरीद सकते हैं, लेकिन जब आप हमारे बैच में आ जाएंगे तो video, notes, syllabus, questions papers या क्वेश्चंस आपको सारा कुछ पीडीएफ के रूप में दिया जाएगा। इवन ज़रूरी एनसीईआरटी बुक्स भी आपको पीडीएफ के रूप में दे दी जाएंगी। Geography Optional पढ़ने के लिए कुछ एनसीईआरटी बुक्स ज़रूरी होती हैं, हो सकता है आपके घर, गांव में, शहर में ना मिले, वो सभी एनसीईआरटी बुक्स मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल करा लूँगा, आप उसे प्रिंट आउट कर सकते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि पीडीएफ कोई कैसे पढ़ेगा, पीडीएफ नहीं पढ़ना होता है। पीडीएफ का इस्तेमाल हम प्रिंट आउट निकालने में करते हैं। जब सारे एनसीईआरटीज आपको मिलेंगे तो आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। syllabus को संक्षेप में देख लें, टॉपिक क्या क्या है, अंदर का विस्तार मैंने नहीं किया है। फर्स्ट पेपर देखते हैं। फर्स्ट पेपर है भूगोल के सिद्धांत हैं। इसमें भूआकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान, जीव भूगोल और पर्यावरण भूगोल। इसके अलावा पांच टॉपिक इधर भी हैं। किसी भी Geography में दो पेपर होते हैं, है ना, किसी भी Optional सब्जेक्ट में दो पेपर होते हैं। ये पहला पेपर है, लेकिन प्रत्येक पेपर में दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी, खंड क, खंड ख। तो ये सेक्शन ए में ये टॉपिक आते हैं, सेक्शन बी में ये टॉपिक आते हैं। सेक्शन बी में है मानव भूगोल में संदर्भ, इसके अलावा आर्थिक भूगोल, जनसंख्या एवं बस्ती भूगोल, प्रादेशिक आयोजना और साथ में मानव भूगोल में मॉडल, सिद्धांत और नियम, ये पढ़ने होते हैं। दस टॉपिक हैं कुल मिला जुला के फर्स्ट पेपर में, और लगभग दस टॉपिक सेकंड पेपर में भी हैं। जो इंडियन Geography सेकंड पेपर है, इसमें भारत का भौतिक विन्यास, संसाधन, भारत की कृषि, भारत में उद्योग और औद्योगिक विकास, परिवहन संचार एवं व्यापार, ये सब भारत के संदर्भ में है। परिवहन संचार और व्यापार, ये पूरा का पूरा हिस्सा आपके जीएस में पूछा जाएगा। जो जीएस का फर्स्ट पेपर है उसमें भी आता है ये सब। इतना ही नहीं, फर्स्ट पेपर जो Geography Optional का फर्स्ट पेपर है उसमें भी ये पूरा का पूरा हिस्सा आपका जीएस फर्स्ट पेपर में जो Geography है उसमें ये हिस्सों से सवाल पूछे जाते हैं।
इंडियन ज्योग्राफी में सेक्शन ए में ये टॉपिक है और सेक्शन बी में ये टॉपिक है। सेक्शन बी में जो टॉपिक है उनमें है सांस्कृतिक विन्यास, बस्ती, सांस्कृतिक विन्यास, बस्ती, प्रादेशिक विकास एवं आयोजना, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य और समकालीन मुद्दे। समकालीन मुद्दों में समकालीन जो भी चीज़ें भौगोलिक घटनाक्रम चर्चित में रहे उनसे पूछा जा सकता है, जैसे बाढ़, सूखा, भूस्खलन, भूकंप, महामारी, है ना, किसी भी तरह की आपदा। तो इस तरह की चीज़ें आपके समकालीन मुद्दे में ऐड कर ली गई हैं। तो ये हो गया भारतीय भूगोल का सिलेबस। फर्स्ट पेपर का भी आपने देखा। मैं आज जो शुरुआत कर रहा हूं वो है भारतीय भूगोल। मैं इंडियन ज्योग्राफी के सेकेंड पेपर से अपने अध्ययन की शुरुआत कर रहा हूं। आइए हम इसे देखते हैं कि सबसे पहला टॉपिक जहां से हम स्टार्ट करेंगे वो है भौतिक विन्यास, यानी जो भारत का भौतिक भूगोल है, है ना, भौतिक विन्यास, भारत की आकृति कैसी है, संरचना कैसी है, इसका हम अध्ययन करेंगे। तो भौतिक विन्यास में कौन-कौन सी बातें शामिल हैं उसे देख लेते हैं। भौतिक विन्यास में आपको पढ़ना है, अगर आप मान लिए हैं कि आपको भूगोल लेना है या फिर इसलिए देख रहे हैं कि शायद डिसीजन ले सकें, तो आप जरूर देखिए। संरचना एवं उच्चावच पहला टॉपिक है भारत का भौतिक विन्यास के अंतर्गत। आप ध्यान दीजिए, इंडियन ज्योग्राफी में पहला टॉपिक है भौतिक विन्यास। संसाधन कृषि की बात नहीं हो रही है। भौतिक विन्यास में कौन-कौन सी बातें शामिल हैं? संरचना एवं उच्चावच, अपवाह तंत्र यानी भारत में जो नदियों का तंत्र है, और जल विभाजक, दो नदी को विभाजित करने वाली या दो नदी तंत्रों को अलग-अलग दिशा में प्रवाह के लिए बाध्य करने वाली जो उच्च भूमि होती है उसे जल विभाजक कहते हैं, है ना। भारतीय मानसून तथा वर्षा प्रतिरूप, ये अगर जितना लिखा है उतना ही पढ़ना भी है, इसमें कुछ अंदर बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है। अपवाह तंत्र पढ़ना है, जल विभाजक, भारतीय मानसून और वर्षा प्रतिरूप पढ़ना है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात पढ़ने हैं, पश्चिमी विक्षोभ पढ़ना है, बाढ़ पढ़ना है और सूखा पढ़ना है। सूखा को अनावृष्टि लिखा हुआ है, ड्रॉट। जलवायु प्रदेश भारत के, भारत की प्राकृतिक वनस्पतियां पढ़नी है, भारत में मिट्टी के प्रकार और मिट्टी का वितरण पढ़ना है। ये सब एक एक टॉपिक के रूप में ही ऐसे ही पढ़ना है। हाँ, इसमें संरचना और उच्चावच में कई टॉपिक आ जाते हैं। संरचना और उच्चावच जो पहला टॉपिक है भारत का भौतिक विन्यास, उसमें संरचना और उच्चावच सबसे बड़ा चैप्टर है, इसका अध्ययन हमें सबसे ज्यादा करना पड़ता है। बाकी सब एक एक टॉपिक के रूप में इसका अध्ययन करना होता है। हमने भारत में भूकंप और भूस्खलन को भी जोड़ दिया है, क्योंकि पर्वत पठार हम पढ़ेंगे तो भारत में भूकंप और भूस्खलन भी यहीं पढ़ लेंगे। भारत में ज्वालामुखी क्रिया तो ज़्यादा होती नहीं, इसलिए ज्वालामुखी क्रिया के बारे में भारत में अध्ययन करने का कोई विशेष मतलब नहीं, सवाल भी नहीं बनते हैं। भारत में भूकंप भूस्खलन हालांकि ये समकालिक मुद्दे में है। भारतीय भूगोल में जो अंतिम टॉपिक है दसवां, वो है समकालीन मुद्दे। तो जो समकालीन मुद्दे के अंतर्गत बाढ़ और भूस्खलन भी शामिल है, लेकिन हम उसे यहाँ भी पढ़ाने का प्रयास करेंगे कि यहीं उसे पढ़ लें। क्यों? क्योंकि ये देखिए, ये भी एक आपदा है, बाढ़ और सूखा। बाढ़ सूखा यहाँ पढ़ेंगे तो भूकंप और भूस्खलन भी यहीं पे पढ़ लेंगे। अब हम देखते हैं संरचना और उच्चावच के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना है। आइए धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, समझते रहिए, कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। अभी शुरुआत हो रही है, अभी आप इत्मीनान से, तल्लीनता से इसे देखिए। भूगोल ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में है यहाँ पे, इसे समझने का प्रयास करिए कि क्या यह आपके समझ में आ रहा है। संरचना और उच्चावच में पांच बातों का हम अध्ययन करेंगे। हिमालय की संरचना और उच्चावच, प्रायद्वीपीय पठार की संरचना और उच्चावच, उत्तर भारत के मैदान की संरचना और उच्चावच। उच्चावच मतलब ऊंचा है कि नीचा है, कहाँ पे पहाड़ है, कहाँ पठार है, ढाल कितनी है, ढाल तेज है या बहुत मंद है। जैसे उत्तर भारत के मैदान में कोई उबड़ खाबड़ स्थलाकृति नहीं है, उत्तर भारत के मैदान बिल्कुल समतल है, लेकिन इसमें भी एक उच्चावच है, क्योंकि उत्तर भारत के मैदान जब आप कोलकाता से दिल्ली की तरफ जाएंगे, कोलकाता से दिल्ली की तरफ जाएंगे तो उत्तर भारत का मैदान ऊंचा होता चला जाएगा। यही कारण है कि दिल्ली की तरफ से आने वाली नदियां जो हैं कोलकाता की तरफ प्रवाहित होती हैं। क्यों? क्योंकि ढाल किधर है, दिल्ली से लेकर कोलकाता तक। तो इसका भी अपना एक उच्चावच है, उच्चावच मतलब ढाल। भारत का तटीय मैदान, हम भारत में जो तटीय मैदान है पूर्वी और पश्चिमी, उनका अध्ययन करेंगे और भारत के द्वीपों का अध्ययन करेंगे। हालांकि सिलेबस में नहीं स्पष्ट लिखा हुआ है, लेकिन भारत के द्वीपों से भी सवाल जीएस में और ऑप्शनल में भी पूछे जाएंगे। तो आज हम सबसे पहले जो स्टार्ट करेंगे वो है प्रायद्वीपीय भारत का उच्चावच पहले पढ़ेंगे, फिर इसकी संरचना पढ़ेंगे। तो प्रायद्वीपीय भारत का उच्चावच, प्रायद्वीपीय भारत उच्चावच, क्लियर? आइए इसे स्टार्ट करते हैं। जो प्रायद्वीपीय पठार है, है ना, प्रायद्वीपीय पठार ये आपको दिखाई दे रहा है, ये प्रायद्वीपीय पठारी भाग है जो येलो कलर का है पूरा। प्रायद्वीपीय पठार उत्तर प्रदेश और बिहार के जलोढ़ मैदान, यानी गंगा का जो मैदान है ना, जो अवसादों से ढका हुआ मिट्टी से, इसे हम जलोढ़ मैदान कहते हैं। उत्तर प्रदेश और बिहार के जलोढ़ मैदान के दक्षिण में पूरे प्रायद्वीप में पठारी भारत का विस्तार है। उत्तर प्रदेश और बिहार के जलोढ़ मैदान के दक्षिण में पूरे पठारी भारत में, या सॉरी पूरे प्रायद्वीप में पठारी भारत का विस्तार है। पठारी भारत की औसत ऊंचाई 600 से 700 मीटर है। इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 600 से 700 मीटर। 600 से 700 मीटर औसत ऊंचाई वाले इस भूभाग की आकृति त्रिभुजाकार है।
600 से 700 मीटर की औसत ऊंचाई वाला प्रायद्वीपीय पठार त्रिभुजाकार है। और इस त्रिभुजाकार प्रायद्वीपीय पठार का यानी त्रिभुज में एक आधार होता है और एक शीर्ष होता है। तो 600 से लेकर 700 मीटर की औसत ऊंचाई वाला प्रायद्वीपीय पठार त्रिभुजाकार है, जिसका आधार दिल्ली कटक से लेकर राजमहल पहाड़ियों के मध्य है। दिल्ली कटक क्या है? अरावली पहाड़ी दिल्ली तक चली गई है, है ना? अरावली पहाड़ी दिल्ली तक चली गई है और एक दीवार की भांति है, रिज, ये एक रिज की भांति है, इसलिए इसे हम अरावली पहाड़ी को दिल्ली रिज भी कहते हैं, है ना? दिल्ली कटक या दिल्ली रिज, ये एक दीवार की भांति है। तो 600 से लेकर 700 मीटर की औसत ऊंचाई वाला त्रिभुजाकार प्रायद्वीपीय पठार, सॉरी प्रायद्वीपीय पठार त्रिभुजाकार है, जिसका आधार दिल्ली रिज से या दिल्ली कटक से लेकर राजमहल पहाड़ियों के मध्य, दिल्ली कटक से लेकर राजमहल पहाड़ियों के मध्य, और इसका शीर्ष नील कन्याकुमारी के पास है। आधार दिल्ली कटक से लेकर राजमहल पहाड़ियों के मध्य और शीर्ष कहां पे है? कन्याकुमारी के पास है। क्लियर? प्रायद्वीपीय पठार की उत्तर पश्चिमी सीमा अरावली पहाड़ी द्वारा निर्धारित होती है। आप साफ देख पा रहे हैं, इधर उत्तर है, इधर पश्चिम है। तो प्रायद्वीपीय पठार की उत्तर पश्चिमी सीमा अरावली पहाड़ी द्वारा निर्धारित होती है, जबकि इसकी उत्तरी सीमा, इसकी उत्तरी सीमा विंध्य पर्वत के उत्तर में क्या है? ये क्या है? ये पूरा हिस्सा क्या है? यह है बुंदेलखंड का पठार। तो जबकि इसकी उत्तरी सीमा बुंदेलखंड का पठार और छोटा राजमहल पहाड़ियों द्वारा निर्धारित होती है। इसकी उत्तरी सीमा बुंदेलखंड पठार और राजमहल पहाड़ियों द्वारा निर्धारित होती है। जबकि 22 अंश उत्तरी अक्षांश के दक्षिण में, यहां से 22 अंश भारत के बीचों बीच जो कर्क रेखा गुजरती है वो कितना है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। जीरो डिग्री किधर है? विषुवत दक्षिण में है। जीरो डिग्री यहां है, विषुवत दक्षिण में है। आगे बढ़ेंगे, साढ़े तेईस डिग्री यहां से गुजरेगा और ये क्या है? 22 डिग्री। तो 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश के दक्षिण में है ना, 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश के दक्षिण में पश्चिमी घाट यानी सह्याद्री और पूर्वी घाट क्रमशः इसकी पश्चिमी और पूर्वी सीमा का निर्धारण करते हैं। क्लियर? और ये दोनों पर्वत यानी ये दोनों पहाड़ियां यानी पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट दक्षिण में नीलगिरी पर्वतीय गांठ के समीप एक दूसरे से मिल जाते हैं। ये दोनों यानी सह्याद्री और पूर्वी घाट दक्षिण में नीलगिरी पर्वतीय घाट के समीप एक दूसरे से मिल जाते हैं। अध्ययन की सुविधा के लिए प्रायद्वीपीय पठार को पांच भूआकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। पांच भूआकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। पहला है मध्यवर्ती उच्च भूमि, दूसरा है पूर्वी पठार। पूर्वी पठार का आशय है जो छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र है ये। इसके बाद दक्कन पठार। चौथा है सह्याद्री अर्थात पश्चिमी घाट और पांचवा है पूर्वी घाट। प्रायद्वीपीय पठार को हम इन्हीं पांच भागों में बांट कर अध्ययन करेंगे, है ना। इन्हीं पांच भागों का अध्ययन करता है। प्रायद्वीपीय पठार को पांच भूआकृतिक प्रदेशों में बांटा जा सकता है। मध्यवर्ती उच्च भूमि, पूर्वी पठार, दक्कन पठार, सह्याद्री और पूर्वी घाट। इनमें से सबसे पहले हम लेंगे किसको? मध्यवर्ती उच्च भूमि से हम शुरुआत करते हैं। मध्यवर्ती उच्च भूमि अरावली पर्वत से लेकर सतपुड़ा पहाड़ी तक। अरावली पर्वत, आप पहले देखिए क्या क्या है। अरावली पर्वत है और उसके दक्षिण में क्या है? मालवा पठार। मालवा पठार के दक्षिण में क्या है? विंध्य पर्वत। विंध्य पर्वत के दक्षिण में नर्मदा और सोन की भ्रंश घाटी। नर्मदा सोन की भ्रंश घाटी के दक्षिण में क्या है? सतपुड़ा पहाड़ी। तो अरावली पर्वत से लेकर सतपुड़ा पहाड़ी तक विस्तृत पहाड़ी क्षेत्र को हम मध्यवर्ती उच्च भूमि कहते हैं। मध्यवर्ती उच्च भूमि के अंतर्गत अरावली पर्वत, अरावली पर्वत के पश्चिम में स्थित राजस्थान बांगर, राजस्थान बांगर एक नीचा पठारी क्षेत्र है, उबड़ खाबड़, है ना। तो अरावली के पश्चिम में स्थित राजस्थान बांगर, मध्यवर्ती उच्च भूमि के अंतर्गत अरावली पर्वत, अरावली के पश्चिम में राजस्थान बांगर, मालवा पठार, बुंदेलखंड का पठार, विंध्य पर्वत तथा सतपुड़ा पहाड़ी को शामिल किया जाता है। क्लियर? अब इसके अंतर्गत क्या क्या शामिल है? अरावली पर्वत, राजस्थान बांगर, मालवा पठार, विंध्य पर्वत, बुंदेलखंड उच्च भूमि या बुंदेलखंड पठार, सतपुड़ा पहाड़ी। इन छह संरचनाओं को मध्यवर्ती उच्च भूमि के अंतर्गत शामिल किया जाता है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अरावली को, है ना। अब इतना बता दिया तो अब हम सबसे पहले किसे जानेंगे? अरावली को जानेंगे, राजस्थान बांगर को, मालवा पठार को जानेंगे, इसके बाद विंध्य पर्वत पढ़ेंगे, बुंदेलखंड उच्च भूमि पढ़ेंगे, सतपुड़ा पढ़ेंगे।
हम इन सभी को अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि हमें पता नहीं कि सवाल कैसे आएगा और कहाँ से आएगा। तो आपका जो नोट्स होगा उसमें सब कुछ लिखा जाएगा, है ना। आपका नोट्स वो उत्तर नहीं होता है। नोट्स को जब आप पढ़ाई की शुरुआत करते हैं तो उत्तर की भांति मत लिखिए, समझ समझ के लिखिए, जितना ही फैलाकर लिखेंगे। मतलब मैं वैसे भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं लिखवाने वाला हूँ और नहीं मेरे द्वारा भेजा गया नोट्स बहुत ज़्यादा विस्तृत होगा, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसे ऐसे अध्यापकों के नोट्स हैं कि इतने इतने नोट्स लोग खरीदते हैं Geography Optional में। मैं ऐसे नहीं पढ़ाऊंगा, मैं जो लिखवाऊंगा वो भी संक्षिप्त रहेगा, लेकिन जितना लिखवाऊंगा आप हूबहू ऐसे लिखेंगे तो इससे क्या होगा, आप समझेंगे। अभी उत्तर नहीं बनाना है, है ना। प्रत्येक चैप्टर जब खत्म हो जाएगा तो मैं उत्तर बनाऊंगा। शुरुआत करते हैं अरावली से। गुजरात के पालनपुर से लेकर, गुजरात स्थित पालनपुर से लेकर दक्षिण पश्चिम में गुजरात स्थित पालनपुर से लेकर उत्तर पूर्व में दिल्ली तक अरावली श्रेणी का विस्तार 700 किलोमीटर की लंबाई में है। दक्षिण पश्चिम में गुजरात स्थित पालनपुर से लेकर उत्तर पूर्व में दिल्ली तक अरावली पर्वत 700 किलोमीटर की लंबाई में विस्तृत है। दक्षिणी भाग में अरावली पर्वत की निरंतरता अधिक है, जबकि उत्तरी भाग में ये थोड़ा कटा छटा हुआ है। आप देख पा रहे होंगे, आप मैप में भी देखेंगे तो दक्षिणी भाग में ये अपेक्षाकृत निरंतर और मजबूत दिखाई देता है, काफी चौड़ा और विस्तृत है। और उत्तरी भाग क्या है, थोड़ा जीर्ण हो गया है, कटा छटा हो गया है। तो दक्षिणी भाग में अरावली की निरंतरता अधिक है, जबकि उत्तरी भाग अपेक्षाकृत कटा छटा हुआ है। दक्षिण से लेकर उत्तर की ओर जाने पर अरावली संकीर्ण होती चली जाती है। दक्षिण से उत्तर पूर्व की ओर जाने पर या दिल्ली की तरफ जाने पर, है ना, पालनपुर से दिल्ली की तरफ जाने पर अरावली संकीर्ण होती जाती है, है ना। सबसे ज्यादा चौड़ाई इसकी दक्षिणी भागों में मिलती है, दक्षिणी भागों में इसकी चौड़ाई अधिक है, जबकि दिल्ली की तरफ जाने पर यह संकीर्ण होती जाती है। उत्तर या दिल्ली की तरफ जाने पर, पालनपुर से दिल्ली की तरफ जाने पर अरावली की ऊंचाई भी धीरे-धीरे घटती चली जाती है। जैसे जैसे आप पालनपुर से दिल्ली की तरफ जाएंगे तो इसकी ऊंचाई भी धीरे-धीरे धीरे-धीरे घटती चली जाएगी। और दिल्ली के मजनू टीला के पास जाकर, या दिल्ली में एक मजनू टीला नामक स्थल है, मजनू टीला के पास जाकर अरावली समाप्त हो जाती है। भूगर्भिक दृष्टि से यदि देखा जाए तो अरावली का विस्तार उत्तराखंड के हरिद्वार तक है, यहाँ तक। भूगर्भिक दृष्टि से यदि देखा जाए तो अरावली का विस्तार हरिद्वार तक है, लेकिन दिल्ली से आगे अरावली को यमुना के अवसादों द्वारा ढक दिया गया है। दिल्ली से आगे अरावली को यमुना नदी के अवसादों द्वारा ढक दिया गया है। अरावली के सहारे कई प्रमुख नगरों का विकास हुआ है।
अरावली के सहारे कई प्रमुख नगरों का विकास हुआ है। हम क्या पढ़ रहे हैं? अरावली। अरावली के सहारे कई प्रमुख नगरों का विकास हुआ है, जैसे पालनपुर, उदयपुर, भीलवाड़ा, सिरोही, अजमेर। अरावली के सहारे कहने के तात्पर्य कि अरावली की ढाल के सहारे, ये सभी शहर अरावली की ढाल पर बसे हुए हैं। तो अरावली की ढाल के सहारे कई शहरों का विस्तार हुआ है, बसाव हुआ है, जैसे पालनपुर, उदयपुर, भीलवाड़ा, सिरोही, अजमेर, जयपुर, गुड़गांव तथा दिल्ली तथा दिल्ली। अरावली के पश्चिम में एक सकरी पट्टी है। अरावली के पश्चिम में एक सकरी पठारी पट्टी है जिसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं। क्लियर? अरावली के पश्चिम में एक संकरी पठारी पट्टी है जिसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं। राजस्थान बांगर के बारे में बस इतना ही जाना है कि इसके पश्चिम में एक सकरी पठारी पट्टी है जिसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं। अरावली को तीन प्रमुख दर्रों के माध्यम से पार किया जा सकता है, देवार, देसूर तथा पीपली घाट। देवार, देसूर तथा पीपली घाट दर्रों से होकर अरावली को पूरब पश्चिम दिशा में पार किया जा सकता है। यानी पूर्वी राजस्थान से पश्चिमी राजस्थान में अगर जाना हो, अरावली को पार करना हो, तो देवार, देसूर और पीपली घाट, ये पीपली घाट लिखा हुआ है, पीपली घाट दर्रों से होकर अरावली को पूरब पश्चिम दिशा में पार किया जा सकता है। बनास और उसकी सहायक नदियां अरावली को पश्चिम से पूरब की दिशा में पार करती हैं। बनास और उसकी सहायक नदियां अरावली को पश्चिम से पूरब की ओर पार करती हैं। बनास चंबल की सहायक नदी है, है ना। बनास किसकी सहायक नदी है? चंबल की सहायक नदी है। ये हो गया आपका अरावली का अध्ययन। अरावली का, अगर अरावली के बारे में, अरावली के उच्चावच और विस्तार के बारे में मान लेते हैं कभी कोई सवाल पूछा गया तो आप आसानी से लिख सकते हैं। अरावली के बाद अगली बारी है मालवा पठार की। मालवा पठार उत्तर में अरावली पर्वत, आप चित्र देख सकते हैं। मालवा पठार ये है, ये ये हिस्सा क्या है, लिखा है मालवा। मालवा पठार उत्तर में अरावली पर्वत, पूरब में विंध्य पर्वत और, और सॉरी उत्तर में अरावली पर्वत, दक्षिण में विंध्य पर्वत और पूरब में बुंदेलखंड पठार से घिरा हुआ है।
ये जो मालवा पठार है, उत्तर में अरावली पर्वत, दक्षिण में विंध्य पर्वत और पूरब में बुंदेलखंड। ये वाला हिस्सा क्या है? ये बुंदेलखंड। पूरब में बुंदेलखंड पठार से घिरा हुआ है। मालवा पठार एक अत्यधिक अपर्दित और उबड़ खाबड़ भूमि है। मालवा पठार का जो बताता हूं क्यों अपर्दित है। मालवा पठार एक अत्यधिक अपर्दित और ऊबड़ खाबड़ भूमि है। मालवा पठार का जो अपवाह तंत्र है दो दिशाओं में है। अपवाह तंत्र मतलब जिन नदियों द्वारा किसी क्षेत्र का जल सम्मिलित रूप से अपवाहित किया जाता है, जिन नदियों द्वारा मिलकर किसी क्षेत्र का जल सम्मिलित रूप से अपवाहित किया जाता है, उसे हम, उन नदियों के तंत्र को हम क्या कहते हैं? अपवाह तंत्र कहते हैं। तो मालवा पठार का अपवाह तंत्र दो दिशाओं में है, बंगाल की खाड़ी में और अरब सागर में। चंबल और उसकी छोटी सहायक नदियां मालवा पठार के जल को उत्तर पूर्व की ओर प्रवाहित करते हुए गंगा नदी तंत्र में मिल जाती हैं, है ना। चंबल और उसकी छोटी सहायक नदियां मालवा पठार के जल को उत्तर पूर्व की ओर अपवाहित करती हुई गंगा नदी तंत्र में मिल जाती हैं और इस प्रकार इनका जल कहाँ चला जाता है? बंगाल की खाड़ी में चला जाता है, है ना। जबकि कुछ नदियां मालवा पठार से निकलने वाली कुछ नदियां जैसे साबरमती मालवा पठार के जल को अरब सागर की ओर अपवाहित करती हैं, है ना। साबरमती नदी मालवा पठार के जल को दक्षिण में खंबात की खाड़ी की ओर या अरब सागर की ओर अपवाहित करती है। या इसको सरल लिखना है तो लिख दीजिए कि जबकि मालवा पठार से निकलकर साबरमती नदी बंगाल की खाड़ी में जल, सॉरी अरब सागर में जल गिराती है, है ना, अरब सागर में मुहाना बनाती है। तो इसका अपवाह तंत्र दो दिशाओं में है, समझ लिया। तो मालवा पठार पर बहने वाली चंबल और उसकी सहायक नदियों ने मालवा पठार को अत्यधिक अपर्दित कर दिया है। चंबल और उसकी सहायक नदियों ने मिलकर मालवा पठार को अत्यधिक अपर्दित कर दिया है। क्यों? क्योंकि नदियां घाटियों में बहती हैं। तो घाटी क्या है? एक अपर्दित क्षेत्र है, गहरा क्षेत्र है, है ना। नदियों की घाटियां देखते हैं, एक गहरा क्षेत्र होता है। और मान लेते हैं कोई नदी और, और उसकी सहायक नदियां बार बार अपना रास्ता बदल रही हैं, तो इसके चलते क्या होगा? पूरा नालीदार क्षेत्र बन जाएगा। पूरा का पूरा क्षेत्र में बड़ी बड़ी ऐसे ऐसी नालियां चल रही हैं, है ना। तो मालवा पठार को चंबल और उसकी सहायक नदियों ने काफी अपर्दित कर दिया है, जिससे मालवा पठार पर अनेक अवनालिकाओं का निर्माण हो गया है, है ना, अनेक नालिकाओं का निर्माण हो गया है। इससे हम उत, उत्खात भूमि कहते हैं। मालवा पठार एक उबड़ खाबड़ क्षेत्र है, इसे हम कहते क्या हैं? इसे हम उत्खात भूमि कहते हैं। मालवा उत्खात कैसे लिखते हैं? ऐसे। मालवा पठार एक उबड़ खाबड़ क्षेत्र है जिसे हम उत्खात भूमि कहते हैं।
आपके उत्तर में हर चीज शामिल करें ये जरूरी नहीं होता है। जब आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो आप अपने उत्तर में जितनी बातें जानते हैं सभी डाल दें, नहीं, ये संभव भी नहीं है, ये उपयुक्त भी नहीं है और ये सरासर बेवकूफ़ी है। हम पढ़ते इसलिए हैं ताकि जितनी बातें याद आ जाएं उतनी डाल दें अपने उत्तर में। हाँ, क्रम सही होना चाहिए। बात को शुरू करने का और समाप्त करने की अपनी शैली होती है। बात को शुरू और समाप्त करने की अपनी शैली होगी, लेकिन आप हर बात को नहीं डालेंगे, लेकिन पढ़ेंगे आप सभी बातों को। तो मालवा एक उबड़ मालवा का क्षेत्र को चंबल और उसकी सहायक नदियों ने काफी अपर्दित करके बीहड़ क्षेत्र में बदल दिया है, है ना। मालवा के बीहड़ कहते हैं, जिसे हम उत्खात भूमि कहते हैं। मालवा पठार एक उर्मिल पठार का उदाहरण है। मालवा पठार एक उर्मिल पठार का उदाहरण है, अर्थात यह सीढ़ी नुमा है। ठीक है, यह कैसा है? सीढ़ी नुमा है। मालवा पठार का निर्माण लावा के प्रवाह से हुआ है, है ना। मालवा एक लावा पठार है, मालवा का पठार एक लावा पठार है और नदियों द्वारा अपरदन के परिणाम स्वरूप यहाँ मेसा बूटी स्थलाकृतियों का निर्माण हुआ है। मालवा पठार एक लावा पठार है और नदियों द्वारा अपरदन के परिणाम स्वरूप यहाँ पे मेसा बूटी स्थलाकृतियों का निर्माण हुआ है। आप ऐसे देखिए, ये बीच वाले भाग में क्या है, ऊपर क्या है बता रहा हूं, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। और ये बीच वाले भाग में क्या है, बीच वाले भाग में नदी प्रवाहित हो रही है। ये तीन अलग अलग नदियों की चौड़ाई दिखाई गई है। ये तीन अलग अलग नदियों की चौड़ाई है। ये नदियों की घाटियां आपको दिख रही हैं, अनुप्रस्थ काट में आप देख रहे हैं। तो तीन अलग अलग नदियां हैं। नदियों ने क्या किया, नदियां बहती हैं तो अपनी घाटी को गहरा करती हैं। तो नदियों ने घाटियों, मालवा पठार चूंकि लावा पठार है, इसका निर्माण लावा के प्रवाह से हुआ है, तो नदियों के अपरदन के परिणाम स्वरूप मालवा पठार में अनेक मेसा बूटी स्थलाकृतियों का निर्माण हो गया है। मेसा, और ये छोटा वाला क्या है, बूटी। आप ये जो पीले कलर की पट्टी देख रहे हैं, ये लावा की परत है, इसे हम लावा की टोपी कहते हैं, है ना। तो ये लावा की परत दिखाई देती है क्योंकि नदियों ने अपने क्षेत्र को गहरा कर लिया, अपनी अपनी घाटी को। तो जो कम चौड़ी लावा की पट्टी है उसे बूटी कहते हैं और ज्यादा चौड़ी जो लावा की पट्टी होती है उसे मेसा कहते हैं। क्लियर? तो बस यही चित्र बना के आपको लिख देना है कि मालवा पठार एक लावा पठार का उदाहरण है, अतः नदियों ने बहाव द्वारा इसे अत्यधिक अपरदित कर दिया है, जिसके कारण यहाँ मेसा बूटी स्थलाकृतियां पाई जाती हैं या मेटा मेसा बूटी स्थलाकृतियों का निर्माण हो गया है। मालवा पठार के बाद हम देखेंगे विंध्य पर्वत।
विंध्य पर्वत मालवा पठार के दक्षिण में है। मालवा पठार के दक्षिण में विंध्य पर्वत स्थित है। क्लियर? ये जो नर्मदा सोन की भ्रंश घाटी है ना, नर्मदा सोन की भ्रंश घाटी के ठीक उत्तर में ये जो पहाड़ी कगार दिखाई देता है, कैसे, ये क्या है? ये नर्मदा की भ्रंश घाटी है। ये कौन सा पर्वत है? ये सतपुड़ा है। सतपुड़ा कैसा पर्वत है? सतपुड़ा एक ब्लॉक पर्वत है, है ना, क्योंकि सतपुड़ा के दोनों तरफ की घाटियां नीचे धसक गईं, दरार पड़ा और दरार के सहारे भूक्षेत्र नीचे धसक गया, इसे हम भ्रंश घाटी कहते हैं, यानी नीचे धसक गया है। तो ये स्वाभाविक रूप से सतपुड़ा एक पहाड़ की भांति प्रतीत होता है। तो सतपुड़ा एक ऐसे पर्वत को जब दो भ्रंश घाटियों के बीच में उत्थित जो भाग होता है, भ्रंश घाटी मतलब नीचे धसक गया, दो भ्रंश घाटियों के बीच में जो उठा हुआ क्षेत्र होता है उसे हम ब्लॉक पर्वत कहते हैं, है ना। उदाहरण के लिए सतपुड़ा एक ब्लॉक पर्वत है। तो ये नर्मदा की भ्रंश घाटी, ये सतपुड़ा पर्वत और सतपुड़ा पर्वत किन दो भ्रंश घाटियों के बीच में है? नर्मदा और तापी, दो भ्रंश घाटियां हैं। और ये जो कगार है, ये कगार, इसे हम क्या कहते हैं? विंध्य कगार। यानी विंध्य कोई वास्तविक पर्वत नहीं है, इधर से विंध्य पर्वत न होकर एक कगार है। बात समझ रहे हैं ना? अगर नर्मदा नहीं होती, नर्मदा की भ्रंश घाटी नहीं होती तो विंध्य एक पर्वत नहीं बन पाता, तब इसे पठार कहते हैं। लेकिन ये पठार न होकर एक पर्वत हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कगार का निर्माण हो गया है। क्लियर? तो मालवा पठार के दक्षिण में विंध्यन कगार है या विंध्य पर्वत है, ऐसे भी लिख सकते हैं कि विंध्यन कगार है। पेलियोजोइक महाकल्प एक अतीत काल में एक महाकल्प युग हुआ करता था, भूगर्भिक काल में एक युग था, उसे हम कहते हैं पेलियोजोइक कल्प। पेलियोजोइक महाकल्प में अरावली पर्वत काफी चट कट छट गई, अरावली पर्वत का काफी अपरदन हो गया, है ना। पेलियोजोइक महाकल्प में, अच्छा एक चीज आप जान लीजिए, जितना भी धरातल है वो जरूरी नहीं कि हमेशा धरातल ही रहा हो, वो महाद्वीप ही रहा हो। उस अधिकतर जो महाद्वीपीय भाग हैं वो कभी न कभी समुद्र में डूबे हुए थे, है ना। तो कुछ भूखंड समुद्र से ऊपर उठ गए, बाद के काल में हलचल के परिणाम स्वरूप कुछ भूखंड समुद्र से ऊपर उठ गए और कुछ जो ऊपर थे वो नीचे चले गए। तो अधिकतर जो भूभाग आपको दिखाई देते हैं ये पहले समुद्र में डूबे हुए थे। क्लियर? तो पेलियोजोइक महाकल्प में अरावली पर्वत काफी अपरदित हो गया, जिससे अरावली पर्वत के पूर्व में स्थित सागर में अवसादों का जमा हो गया। यानी अरावली पर्वत के पूर्व में ये पूरा का पूरा क्षेत्र क्या था? ये पूरा का पूरा क्षेत्र कभी समुद्र में डूबा हुआ था, ऐसा मान लेना है, है ना। और ये तथ्य है, सत्य है। तो पेलियोजोइक महाकल्प में अरावली काफी कट छट गया, परिणाम स्वरूप अरावली के पूर्व में स्थित सागर में अवसादों का जमा हो गया, है ना। इन्हीं अवसादों के जमाव से विंध्य पर्वत का निर्माण हुआ। विंध्य पर्वत का निर्माण कैसे हुआ? अरावली पर्वत की कटने छटने से उसके पूर्व में स्थित सागर में अवसादों के जमाव से विंध्य पर्वत का निर्माण हो गया। बाद में मालवा, बाद में मालवा क्षेत्र में, बाद में मालवा क्षेत्र में लावा का दरारी उद्गार हुआ। जब प्रायद्वीपीय भारत अफ्रीका से टूटकर अलग हो रहा था तो बीच में लावा का दरारी उद्गार हुआ था, यानी लावा शांत रूप में बाहर निकला। जब प्रायद्वीपीय भारत अफ्रीका से टूटकर अलग हुआ तो बीच वाले भाग से लावा निकला और थोड़ा अफ्रीका पर फैल गया और थोड़ा भारत में फैल गया, लावा शांत रूप में फैल गया था। तो बाद में लावा की दरारी उद्गार से इस अवसादी जमाव का अधिकांश भाग ढक गया। अवसादी जमाव क्या था? इन्हीं अवसादों के जमाव से विंध्य पर्वत का निर्माण हुआ था। बाद में लावा के दरारी उद्गार से इस अवसादी जमाव का अधिकांश भाग ढक गया, जिससे क्या बना? जिससे मालवा पठार की उत्पत्ति हुई। यानी पहले अरावली था, अरावली के कटने छटने से पूर्व में स्थित सागर में अवसादों का जमा हुआ, इसी अवसादी जमाव से विंध्य पर्वत का निर्माण हुआ। बाद में लावा के दरारी उद्गार से इस अवसादी जमाव का अधिकांश भाग ढक गया, जिससे मालवा पठार का निर्माण हुआ। यानी सबसे पुराना अरावली है, फिर विंध्य पर्वत है, और विंध्य पर्वत के ऊपर फिर लावा से ढक गया तो मालवा पठार का निर्माण हुआ। यानी कालक्रम में मालवा तीसरे नंबर पर आ रहा है, है ना? पहले अरावली, फिर विंध्य, फिर मालवा। तो इस अवसादी जमाव का अधिकांश भाग लावा की दरारी उद्भेदन से या दरारी उद्गार से ढक गया, जिससे मालवा पठार की उत्पत्ति हुई। ये पढ़ा आपने क्या? विंध्य पर्वत। अब पढ़ेंगे बुंदेलखंड पठार। बुंदेलखंड का पठार विंध्य पर्वत के उत्तर में तथा मालवा पठार के पूरब में है, है ना? मालवा पठार के उत्तर पूर्व में बुंदेलखंड पठार स्थित है। बुंदेलखंड पठार नीस चट्टानों का बना हुआ है, नीस चट्टानों का बना हुआ है, इसलिए इसे हम बुंदेलखंड नीस कहते हैं। इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? बुंदेलखंड नीस कहते हैं। बुंदेलखंड पठार एक पुरानी अपर्दित सतह है, बहुत पुराना है ये। पुरानी अपर्दित मतलब पहले कभी ऊंचा था, लेकिन अब नदियों द्वारा, अतीत काल में नदियों द्वारा इसे अत्यधिक काट छांट दिया गया है, जिससे ये इसकी ऊंचाई घट गई, उबड़ खाबड़ हो गया। पहले कभी ऊंचा हुआ करता था, नदियों द्वारा काट छांट दिया गया तो नीचा हो गया, और साथ ही उबड़ खाबड़ है बहुत ज्यादा। तो बुंदेलखंड एक पुरानी अपर्दित सतह है और जीर्णता इस प्रदेश की विशेषता है। जीर्णता मतलब काफी उबड़ खाबड़ है, काफी पुराना भाग है और बहुत उबड़ खाबड़ है, नदियों द्वारा काट छांट दिया गया है, नदियों द्वारा, बहती हुई हवाओं द्वारा। तो जीर्णता इस प्रदेश की विशेषता है।
बेतवा और केन नदियों ने, बेतवा और केन नदियों ने, बेतवा और केन नदियों ने बुंदेलखंड पठार में अनेक तीखे खड्डों और जलप्रपातों का निर्माण कर दिया है। तीखे खड्डों मतलब तीखे खड्ड मतलब सकरे सकरे गहरे भाग, जगह जगह कटा छटा हुआ है। तो बेतवा और केन नदियों ने बुंदेलखंड पठार पर अनेक तीखे खड्डों और जलप्रपातों का निर्माण कर दिया है। ये हो गया बुंदेलखंड पठार। बुंदेलखंड पठार के बाद अभी हम मध्यवर्ती उच्च भूमि ही पढ़ रहे हैं। मध्यवर्ती उच्च भूमि के अंतर्गत अरावली पर्वत से लेकर सतपुड़ा पहाड़ी तक विस्तृत पर्वतीय क्षेत्र को मध्यवर्ती उच्च भूमि कहते हैं, जिसके अंतर्गत अरावली, राजस्थान बांगर, मालवा पठार, विंध्य पर्वत, बुंदेलखंड पठार इत्यादि को शामिल किया जाता है। तो अब हमारा जो है पूर्वी मध्यवर्ती उच्च भूमि समाप्त हो गया। हमने कहा था कि पठारी भारत का अध्ययन या पठारी भारत को पाँच भूआकृतिक प्रदेशों में बांटा जा सकता है। पाँच भूआकृतिक प्रदेशों में से पहला क्या था? पहला था मध्यवर्ती उच्च भूमि, जिसका अध्ययन अभी हमने किया। दूसरा है पूर्वी पठार, अर्थात छोटा नागपुर और आसपास का पठारी क्षेत्र। ये पूरा छोटा नागपुर से लेकर आसपास का जितना पठारी क्षेत्र है, छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर के पूरब में ये शिलांग पठार हो गया, छोटा नागपुर के पश्चिम में रामगढ़ की पहाड़ियां हैं, रामगढ़ पहाड़ियों के दक्षिण में गड़जात की पहाड़ी है, गड़जात के पूरब में क्योंझर पहाड़ी है, सिमलीपाल पठार है, इसके दक्षिण में छत्तीसगढ़ या महानदी की बेसिन है, महानदी बेसिन के दक्षिण पश्चिम में दंडकारण्य का पठार है, है ना। तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र पूर्वी पठार के अंतर्गत शामिल किया जाता है। तो पूर्वी पठार में क्या क्या बातें लिखेंगे? श्रृंखला टूटनी नहीं चाहिए, क्रम बना रहना चाहिए। आप लिखेंगे विंध्य पर्वत, बुंदेलखंड पठार के पूरब में, बुंदेलखंड पठार के पूरब में बघेलखंड का पठार है और बघेलखंड पठार के पूरब में छोटा नागपुर का पठार है। छोटा नागपुर पठार ये पूरा क्षेत्र है। छोटा नागपुर पठार का पश्चिमी भाग अधिक ऊंचा है, इसका जो पश्चिमी भाग है अधिक ऊंचा है, जबकि पूर्वी भाग अपेक्षाकृत नीचा है। तो इतना ही लिखेंगे, छोटा नागपुर पठार का पश्चिमी भाग अपेक्षाकृत अधिक ऊंचा है। छोटा नागपुर पठार के उत्तरी भाग को यानी बीच में कटा हुआ है, छोटा नागपुर पठार के उत्तरी भाग को हजारीबाग पठार और दक्षिणी भाग को रांची पठार कहते हैं। छोटा नागपुर पठार के उत्तरी भाग को हजारीबाग पठार और दक्षिणी भाग को रांची पठार कहते हैं। इन दोनों पठारों के मध्य भ्रंश घाटी का निर्माण हो गया है। दोनों पठारों के मध्य भ्रंश घाटी का निर्माण हो गया है और इस भ्रंश घाटी में दामोदर नदी पूरब की ओर प्रवाहित होती है। इस भ्रंश घाटी में दामोदर नदी पूरब की ओर प्रवाहित होती है। रांची पठार पर अनेक गुंबदाकार स्थलाकृतियां पाई जाती हैं। रांची पठार पर अनेक गुंबदाकार स्थलाकृतियां पाई जाती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं? जिन्हें हम पाट कहते हैं। रांची पठार पर अनेक गुंबदाकार स्थलाकृतियां पाई जाती हैं, जिन्हें हम पाट कहते हैं। इन गुंबदाकार स्थलाकृतियों के ऊपर लेटराइट की परत पाई जाती है। जो लेटराइट मिट्टी होती है ना, तो इन गुंबदाकार स्थलाकृतियों के ऊपर लेटराइट की परत पाई जाती है। यानी रांची पठार पर ढेर सारी गुंबदाकार बड़ी बड़ी स्थलाकृतियां पाई जाती हैं। ये गुंबद क्या छोटे छोटे गुंबदों की बात नहीं कर रहा हूं, हम प्रायद्वीपीय पठार की उच्चावच का अध्ययन कर रहे हैं। बड़े बड़े गुंबदाकार स्थलाकृतियां होती हैं वहां पे। तो रांची पठार पर अनेक गुंबदाकार स्थलाकृतियां पाई जाती हैं, जिन्हें पाट कहते हैं। इन गुंबदाकार स्थलाकृतियों के ऊपर लेटराइट की परत पाई जाती है, जिसे हम अपशल्कन गुंबद कहते हैं, जिसे हम अपशल्कन गुंबद कहते हैं। रांची पठार के उत्तर पूर्व में राजमहल पहाड़ियों का विस्तार है। रांची पठार के उत्तर पूर्व में राजमहल पहाड़ियों का विस्तार है। राजमहल पहाड़ियों के उत्तर पूर्व में मेघालय में स्थित शिलांग पठार भी प्रायद्वीपीय भारत के पठार, प्रायद्वीपीय पठार का ही हिस्सा है। उत्तर पूर्वी भारत में मेघालय में स्थित शिलांग पठार भी या मेघालय पठार भी प्रायद्वीपीय पठार का ही एक भाग है। राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के बीच का भाग अतीत काल में अवतलित हो गया। राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के मध्य का पठारी भाग अतीत काल में अवतलित हो गया, अर्थात नीचे धंस गया। और इस अवतलित भाग को गंगा, इस अवतलित भाग को गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा नदियों द्वारा लाए गए लाए गए अवसादों से पाट दिया गया। इस अवतलित भाग को गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से पाट दिया गया। राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के मध्य जो अंतराल है, जो गैप है, है ना, राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के मध्य जो अंतराल है उसे हम राजमहल गारो गैप कहते हैं। राजमहल गारो गैप या राजमहल गारो भ्रंश कहते हैं। क्लियर? छोटा नागपुर पठार के पश्चिम में रामगढ़ की पहाड़ियां हैं। छोटा नागपुर पठार के ठीक पश्चिम में रामगढ़ की पहाड़ी है। रामगढ़ पहाड़ी के दक्षिण में गड़जात की पहाड़ियां हैं, मैंने जी लिखा है। छोटा नागपुर पठार के पश्चिम में रामगढ़ पहाड़ी है। रामगढ़ पहाड़ी के दक्षिण में गड़जात पहाड़ियां हैं। गड़जात की जो पहाड़ियां हैं वो लोहा और बॉक्साइट खनिजों से समृद्ध हैं। गड़जात की जो पहाड़ियां हैं वो लौह और बॉक्साइट खनिजों से समृद्ध हैं। लौह और बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध क्योंझर पहाड़ी, गढ़जात पहाड़ियां लौह और बॉक्साइट खनिजों से समृद्ध हैं। लौह और बॉक्साइट के लिए, लोहे और बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध क्योंझर पहाड़ी गढ़जात पहाड़ियों के अंतर्गत ही शामिल है। यानी लोहे और बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध क्योंझर पहाड़ी गढ़जात पहाड़ियों में ही स्थित है। गढ़जात पहाड़ियों के पूर्व में, यहाँ पे मैं एस लिख दे रहा हूं, गढ़जात पहाड़ियों के पूर्व में उड़ीसा क्षेत्र में, गढ़जात पहाड़ियां भी उड़ीसा क्षेत्र में ही है, ध्यान दीजिएगा, गढ़जात पहाड़ियां उड़ीसा में है और गढ़जात पहाड़ियों में ही क्योंझर पहाड़ी है। तो गढ़जात पहाड़ियों के पूर्व में सिमलीपाल का पठार है। सिमलीपाल पठार पर सफेद बाघ पाए जाते हैं यहाँ पे। हाँ, गढ़जात पहाड़ियों के पूर्व में सिमलीपाल पठार है जहां पर सफेद बाघ पाए जाते हैं। सिमलीपाल पठार यहाँ पर है उड़ीसा में, उड़ीसा में सिमलीपाल पठार है जहां पर सफेद बाघ पाए जाते हैं। सिमलीपाल पठार एक छोटे पठार का उदाहरण है जिसे हम गिरिपद भी कहते हैं। सिमली गढ़जात पहाड़ियां सिमलीपाल पठार के दक्षिण में या गढ़जात पहाड़ियों के दक्षिण में है ना, गढ़जात पहाड़ियों के दक्षिण में महानदी बेसिन है। गढ़जात पहाड़ियों के दक्षिण में महानदी बेसिन है, मतलब ये वाला क्षेत्र, ये महानदी अमरकंटक पठार से निकलती है और यहाँ पर उड़ीसा में जिन क्षेत्रों से, छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में एक गहरे क्षेत्र से, ऊंचाई वाले क्षेत्र से निकलती है अमरकंटक पठार से, मैकाल श्रेणी के अंतर्गत अमरकंटक पठार से निकलती है ऊंचाई वाले क्षेत्र से, और अचानक से छत्तीसगढ़ में एक निचले क्षेत्र में चली जाती है। है तो पठारी क्षेत्र है ये भी, लेकिन ये आसपास ऊंचे पठार के मध्य स्थित एक नीचा पठार है। जो छत्तीस महानदी की जो बेसिन है वो आसपास ऊंचे पठारों के मध्य स्थित एक नीचा क्षेत्र है। तो जब आप मैप में इसे देखेंगे ना, तो मैप में पठारी भाग जितना ही ऊंचा भाग होगा, प्राकृतिक जब भौतिक भूगोल वाला जब मैप देखेंगे भारत का प्राकृतिक मैप नेचुरल वाला, तो उसमें ऊंचे क्षेत्रों को लाल दर्शाया जाता है और निचले क्षेत्रों को हरा दर्शाया जाता है ना। सबसे गाढ़ा लाल आपको हिमालय दर्शाया जाता है, क्योंकि हिमालय बहुत ऊंचा एकदम कत्थई कलर का हिमालय को दर्शाया जाता है। प्रायद्वीपीय भारत का पठार की औसत ऊंचाई 600 से 700 मीटर है, तो इसे उतना गहरा लाल नहीं दर्शाया जाता है, बल्कि पीले कलर का दर्शाया जाता है। जबकि आप महानदी बेसिन के क्षेत्र, जबकि उत्तर भारत के मैदान को हरा दर्शाया जाता है, क्यों? क्योंकि उत्तर भारत के मैदान बिल्कुल नीचे है और समतल है। इसी तरह महानदी का बेसिन भी आप देखेंगे तो हरे कलर का दर्शाया जाएगा, क्यों? क्योंकि काफी निचला क्षेत्र है। तो गढ़जात पहाड़ियों के दक्षिण में महानदी बेसिन है। वास्तव में यह अपने चारों तरफ ऊंची पहाड़ियों के मध्य में एक नीचा क्षेत्र है। अपने चारों तरफ ऊंची पहाड़ियों के मध्य यह एक नीचा क्षेत्र है। इसके मध्य भाग को छत्तीसगढ़ भी कहते हैं।
महानदी बेसिन के मध्य भाग को छत्तीसगढ़ का मैदान या छत्तीसगढ़ भी कहते हैं। क्लियर? महानदी बेसिन के दक्षिण पश्चिम में इधर, दक्षिण इधर है, पश्चिम इधर है, है ना। महानदी बेसिन के दक्षिण पश्चिम में दंडकारण्य का पठार है। महानदी बेसिन के दक्षिण पश्चिम में दंडकारण्य का पठार है। दंडकारण्य पठार का विस्तार महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, सॉरी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश तीनों राज्यों में है। फिर से दंडकारण्य पठार का विस्तार महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश तीनों राज्यों में है। इंद्रावती नदी, इंद्रावती नदी इस क्षेत्र के जल को यानी बस्तर दंडकारण्य पठार के जल को पश्चिम की ओर अपवाहित करती है। इंद्रावती नदी द्वारा दंडकारण्य पठार का जल पश्चिम दिशा में, ये थोड़ा विपरीत है क्योंकि दंडकारण्य यहाँ पे है तो इसका जल बंगाल की खाड़ी में सीधे आ जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है, ढाल पश्चिम की तरफ है यहाँ पे। तो इंद्रावती नदी द्वारा दंडकारण्य पठार का जल पश्चिम दिशा में अपवाहित किया जाता है, जो कि गोदावरी की सहायक नदी है। इंद्रावती नदी क्या है? गोदावरी की सहायक नदी है, है ना। दंडकारण्य के पठार के अंतर्गत ही बस्तर का पठार है। दंडकारण्य पठार के अंतर्गत ही इसी पर बीच में मध्य भाग में बस्तर का पठार है, जहां पर एशिया का सबसे ज्यादा समृद्ध, एशिया का सर्वाधिक समृद्ध टिन का भंडार पाया जाता है। ये अब तक आपने पढ़ा मध्यवर्ती उच्च भूमि और पूर्वी पठार। इसके बाद रह गया है दक्कन भारत का, दक्कन, दक्कन का पठार, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट। इन तीनों संरचनाओं का अध्ययन हम अगले वीडियो में लेकर आएंगे। फिलहाल आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको समझ में आ रहा है और आप क्या सुझाव देना चाहेंगे। मैंने बताया कि मेरे कार्यक्रम में वीडियो सप्ताह में कम से कम पाँच दिन, इसके अलावा पीडीएफ नोट्स, प्रत्येक चैप्टर समाप्त होने पर उत्तर प्रारूप पर चर्चा होगी, पिछले गए पूछे, पीछे, पीछे वर्षों में पूछे गए प्रश्नों पर चर्चा होगी। ये सारा कुछ वेबसाइट पर संपन्न कराया जाएगा। आपको जब भी लगे कि आपको एडमिशन लेना चाहिए तो आप दिए गए नंबर पर हमें Whatsapp कर सकते हैं, जो कि मैंने स्टार्टिंग में भी बताया। यहाँ पर भी Whatsapp नंबर लिखा हुआ है। आप इस Whatsapp नंबर पर Geography Optional भेजेंगे तो आपको एडमिशन का प्रोसेस बता दिया जाएगा, जो कि बहुत ही आसान है। एडमिशन प्रोसेस अगर आप ऑनलाइन या मोबाइल बैंकिंग करते हैं या आसपास कोई साइबर है तो ये प्रोसेस 10 मिनट में पूरा किया जा सकता है मैसेज पढ़ने के बाद। हाँ, बैच से संबंधित या एडमिशन से संबंधित या फीस से संबंधित बाकी बातें आप तभी जान पाएंगे जब आप हमें मैसेज करेंगे। मिलते हैं कल, नमस्कार।